हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज मैं आपको बताऊंगी बहुत ही ज़रूरी एक बात। जैसे आपकी बाजू निकालते हैं तो जैसे चौड़ाई कम है कपड़े की, तो आप उसको कैसे निकालेंगे। तो देखिए, ये मेरे पास जो कपड़ा है, इसकी देखिए जो डिज़ाइन है वो फूल बने हुए हैं और इसको हमें ऐसे निकालना है। तो इसकी जो चौड़ाई वो कम है। यहाँ पे देखिए इसकी जो चौड़ाई है वो देखिए चौदह इंच की है, तो बहुत कम है चौड़ाई। तो देखिए हमें इसकी चौड़ाई बढ़ानी है, तो वो हम क्या करेंगे इसके लिए, जैसे हमें इसकी लंबाई रखनी है नौ इंच की बाजू रखनी है लंबाई, तो हम यहाँ पे दस इंच पे निशान लगा लेंगे। अब यहाँ पे जैसे हम दस इंच निशान लगा लेंगे इस तरीके से। अगर हमें दस इंच की बाजू चाहिए तो नौ इंच पे निशान लगाएंगे। अभी हमारी लंबाई हो गई। अब हमें इसे चौड़ाई में बढ़ाना है, तो इसकी चौड़ाई हम कैसे बढ़ाएंगे देखिए, इस तरीके से हम ये कपड़े को डबल करेंगे। डबल करने के बाद अब हम यहाँ पे कटिंग का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए हमें तीन इंच पे निशान लगाना है इस तरीके से, और इसको देखिए ऐसे लाना है ऊपर की साइड। अब देखिए ये हमारी कटिंग तो हो गई। अब यहाँ पे हमें चौड़ाई बढ़ानी है, तो पहले हम यहाँ पे ये जो जुड़ा हुआ है इसको काट लेंगे। अब देखिए मोरी, मोरी जैसे हमारी यहाँ पे है बारह इंच, तो मोरी तो हमारी काफ़ी है, लेकिन हमें यहाँ पे ढीला चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये टुकड़े लेंगे, ये टुकड़े, और इस तरीके से हम ये टुकड़े जोड़ देंगे। तो यहाँ से हमें ज़्यादा नहीं जोड़ना, यहाँ तक ही जोड़ना है। तो इसको भी देखिए इस तरीके से हम कटिंग कर लेंगे। अभी यहाँ पे ये कटिंग हो गई। अब देखिए हमें कितनी भी चौड़ाई चाहिए, मोरी तो हमारी यहाँ पे काफ़ी है। तो देखिए हम ऐसे करके ले जाएंगे सिलाई, कितनी भी मोरी हमें चाहिए। जैसे बारह इंच की मोरी चाहिए तो यहाँ पे छः इंच पे निशान लगाने के बाद इसको हम ऐसे ले जाएंगे ऐसे। और जैसे आरोमल हमें चाहिए यहाँ पे जोड़ने के लिए चौड़ाई, तो देखिए इसके हमने यहाँ पे चौड़ाई नापे तो देखिए कितना हो रहा है, दस इंच हो रहा है। तो ये बहुत चौड़ाई ज़्यादा है। जब हम इसको जोड़ लेंगे फिर जो हमारा ये ब्लाउज है तो ब्लाउज के ऊपर हम इसको रखेंगे और नापेंगे। जैसे हम बाजू को जोड़ते हैं तो मैंने कई बार बताया है आपको, बाजू जोड़ना इस तरीके से रख लेंगे और देखिए इस तरीके से हमारी ये आ जाएगी।
तो कितना आसान और सरल तरीका है बाजू को जोड़ने का। अब अस्तर, तो पहले हम इसको जोड़ेंगे, सिलाई लगाएंगे हम इसको चारों, जो हमारी ये दो बाजू हैं तो हमने चार टुकड़े किए हैं, क्योंकि ये बहुत बड़ी बात है, बाजू की चौड़ाई कम है, कपड़े की चौड़ाई कम है और डिजाइन है, तो हम उसको कैसे निकालेंगे। तो देखिए इस तरीके से हम पहले यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे, इस तरीके से जोड़ना है, इस यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। अब इसके बाद हम अस्तर की कटिंग कर लेंगे और अस्तर को फिर इसी के ऊपर हम पहले नीचे की साइड सिलाई लगा के जोड़ लेंगे। तो इसी तरीके से हम दूसरी बाजू पे सिलाई लगाएंगे, ये टुकड़े जोड़ेंगे, ये दूसरा है, और जोड़ने के बाद इस तरीके से जोड़ना है। तो जोड़ने के बाद अस्तर को जोड़ेंगे और फिर बाजू रख के हम अपने आरोमल के ऊपर नाप लेंगे। तो आपको अगर बाजू जोड़ना नहीं आता है तो आप प्लीज़ हमारे चैनल में देख लें, क्योंकि आप हमारी ये वीडियो देख रहे हैं, इसके नीचे हमारे चैनल का नाम आ रहा है Indian tailoring, तो उसके ऊपर आप क्लिक कीजिए। उसके बाद ऊपर आएगा लिख के वीडियो, तो वीडियो के ऊपर क्लिक कीजिए तो पूरा चैनल आ जाएगा। तो आप उसमें बहुत सारी सिलाई से जुड़ी हुई चीज़ें सीख सकते हैं, जैसे ब्लाउज की कटिंग, ब्लाउज की डिज़ाइन और सूट की कटिंग, सलवार। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमें नीचे कमेंट करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।